निट परिक्षा में गरबडी का मामला सामनी आया है इस वक्त की बड़ी खबर से आपको अपडेट करवादे रायपूर से आ रही खबर से आपको अपडेट करवादे निट परिक्षा में गरबडी का मामला सामनी आया है बालोद में नीट में परिक्षा में हुई थी गरब नित के पेपर को लेकर राजिपाल से मिलने आये थे बलौजीरे में नित के पेपर में बड़ी गड़बड़ी हुई है चात्रों को गलत question paper दिया गया इस बड़ी खबर से आपको update करवा दे जो जे कि रैपू से सामने आई है नीट पर इच्छा में गरबड़ी का मामला सामने आए है बाल जिले में हुई है नीट के एकजाम में गरबड़ी चात्रों को गलत paper दिया गया है नीट परिच्छा में गड़बड़ी हुई है रसमक की बड़ेट ख़बर से आपको अबड़ए का मामला आई आपको सुनाते हैं क्या कुछ कहा है संगीता सिन्धा ने कि अगर किसी कारण वास बच्चे अगर इनसे नहीं मिलता है और। बच्चे किसी पर अगर आत्मस्त्य कर ले नकर आज गड़े तो इसकी जिम्हेदारी G थुखना है बच्चों के भविश्य के बारे में सोचना है और हम निवेदा नी नहीं अपील कर रहे हैं, हम तो राजयपाल के पास आएं, हम राश्ट्रपती को भी लेटर दे रहे हैं और हम NTA को भी लेटर दिये हैं, और हमें आशनी, मैं बोली उसको आशनी विश्वास है क्योंकि जिस प्रकार से राजेपाल हमसे मिले और उन्होंने कहा कि हम इसमें बात करते हैं तो हमें पूरा विश्वास है कि इन 400 बच्चों को न्याय मिलेगा राजेपाल जी ने इस विश्वास को उपर उठाने और संग्यान में लेने का हम लोगों को आश्वाशन दिया है हमें पूरा विश्वास है कि इन बच्चों के साथ अन्याय नहीं होगा इन बच्चों के साथ निया होगा या तो उनको ग्रेस मार्ट दिये जाए और या फिर इस परिक्षा को वहाँ फिर से कराया जाए यही हमारी मांग